Worksheet 3 question number 1, find the amount for the following. Question जो है उसका मतलब यह हुआ कि इसमें हम लोगों को अमाउंट फाइंड करना है, अमाउंट ढूंढना है। प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दिया हुआ है, ये देखिए, ये प्रिंसिपल 1500, इंटरेस्ट 150। ये बुक में भी आपका इसी तरह का एक चार्ट बना हुआ है, प्रिंसिपल इंटरेस्ट दिया हुआ है और आप लोगों को अमाउंट निकालना है। तो simple interest में जो अमाउंट निकाला जाता है वो किस तरीके से निकाला जाता है, तो इसका जो वीडियो 1 था उसमें भी मैंने बताया था, और चलिए अभी भी आप लोगों को बता देता हूँ कि जो अमाउंट है वो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट को ऐड करने से निकलता है। अमाउंट का जो फॉर्मूला हुआ वो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट हुआ। तो यहाँ पर अमाउंट निकालना है, तो अमाउंट में क्या बताया मैंने, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट को ऐड करना होगा। तो चलिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, 1500, ये क्या है हमारा प्रिंसिपल है, इसमें हम लोगों को ऐड कर देंगे 150, ठीक है। तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ये देखिए 0 और 0 0, 0 और 5 को ऐड करेंगे 5, 5 और 1 6 और ये 1, 1650। तो इसमें जो अमाउंट आएगा वो क्या आएगा, 1650, ठीक है। उसी तरह बी नंबर पे चलते हैं। बी नंबर क्या है, प्रिंसिपल जो है वो है हमारा 750, इंटरेस्ट जो है वो है हमारा 35। तो अमाउंट निकालते हैं। तो अमाउंट निकालने के लिए क्या करेंगे, 750 प्लस 35 इसको ऐड कर देंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ का वंस 5 और यहाँ का वंस 0, तो 5 और 0 को ऐड करेंगे 5, ये टेंस हो गया 3, यहाँ का टेंस 5, तो 5 और 3 को ऐड करेंगे 8 और ये 7, यहाँ 100 में कुछ है नहीं, यहाँ 100 में 7 है मतलब 7, और यहाँ कुछ नहीं है मतलब 0, तो ये 7। तो इसका जो अमाउंट आएगा वो आएगा रुपीज़ 785। चलिए सी नंबर पे चलते हैं। सी नंबर क्या बोल रहा है हमको, सी नंबर क्या कहता है कि प्रिंसिपल है हमारे पास 15,000 रुपीज़ और इंटरेस्ट जो है वो है 980 रुपीज़, तो इसका अमाउंट कितना होगा। तो यहाँ पर हम लोग 15,000 रुपीज़ प्लस इंटरेस्ट 980 रुपीज़ इसको ऐड करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ का 0 ये वंस हुआ और यहाँ वंस में क्या है 0, मतलब क्या आएगा 0। यहाँ टेंस में 8 है, यहाँ टेंस में क्या है 0, मतलब 8 और 0 को ऐड करेंगे क्या आएगा 8। यहाँ 100 में 9 है और यहाँ 100 में क्या है 0, मतलब 9 और 0 को ऐड करेंगे क्या आएगा 9। अब यहाँ कुछ है नहीं, ये क्या है 1000 में 5, यहाँ 1000 में कुछ नहीं मतलब 0, तो 5 आया। यहाँ 10,000 में 1, यहाँ भी 10,000 कुछ है ही नहीं मतलब 0 है, तो क्या आएगा 1। तो इसका जो हमारा अमाउंट आएगा वो क्या आएगा 15,980 रुपीज़। उसी तरह डी में देखते हैं, डी क्या है, तो डी जो है उसमें हमारा प्रिंसिपल है 4500 और जो इंटरेस्ट है वो है 2500। तो चलिए देखिए, रुपीज़ फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो कि हमारा प्रिंसिपल है उसको ऐड करेंगे हम लोग rupees two thousand two hundred fifteen से, जो कि हमारा इंटरेस्ट है। और ये क्यों करेंगे? क्योंकि हमें अमाउंट फाइंड करना है और जो अमाउंट है वो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट को ऐड करने से फाउंड होता है, मिलता है। Zero five five zero one one five two seven four, इधर कुछ नहीं फोर। तो ये इसका जो अमाउंट आया वो आया four thousand seven hundred fifteen rupees. ठीक है, ये था हमारा Worksheet 3 का क्वेश्चन नंबर वन। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं हम लोग। तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू जो है वो क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स। मतलब यहाँ पर हमको कुछ दिया हुआ है, जैसे कि इसमें जो ए नंबर है उसमें प्रिंसिपल दिया हुआ है, प्रिंसिपल है एट हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, simple interest खाली है, मतलब कि इसमें हमको simple interest जो खाली है उसको फिल करना है। तो simple interest फिल करेंगे कैसे, उसको फाइंड करेंगे पहले। तो फाइंड कैसे करेंगे, तो चलिए आगे देखते हैं। प्रिंसिपल एट हंड्रेड रुपीज़ है और अमाउंट नाइन हंड्रेड फाइव रुपीज़ है और हमको यहाँ पर इंटरेस्ट निकालना है, यानी कि simple interest निकालना है। तो जब प्रिंसिपल और अमाउंट दिया हुआ है और simple interest निकालना है तो इसमें हम लोग अमाउंट माइनस प्रिंसिपल करेंगे। ठीक है, ये देखिए यहाँ से अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, तो जब हम अमाउंट माइनस प्रिंसिपल करेंगे तो यहाँ पर हमको simple interest फाउंड होगा। तो अमाउंट क्या है हमारा नाइन हंड्रेड फाइव रुपीज है, माइनस प्रिंसिपल क्या है हमारा एट हंड्रेड, तो रुपीज एट हंड्रेड। अब इसको माइनस करेंगे तो क्या आएगा हमारा पास, रुपीज वन हंड्रेड फाइव। ये जो होगा वो हमारा यहाँ पर simple interest होगा। ठीक है, अब इस तरह इसके बी सेक्शन को देखते हैं, बी नंबर को देखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर मेरे को simple interest दिया हुआ है seventy five point five zero rupees और अमाउंट दिया हुआ है फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। ठीक है, और हमें फाइंड यहाँ पर करना है प्रिंसिपल। अब प्रिंसिपल जब फाइंड करना है और हमको अमाउंट और इंटरेस्ट दिया हुआ है तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, अमाउंट माइनस इंटरेस्ट। तो अमाउंट कितना है फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज, इंटरेस्ट कितना है seventy five point five zero rupees. अब इसको माइनस कर देंगे हम लोग। तो चलिए ये डेसिमल के बाद फाइव जीरो है तो ये तो फाइव जीरो हमारा रहेगा। ठीक है, क्यों रहेगा, क्योंकि यहाँ डेसिमल के बाद क्या है, जीरो जीरो है, कुछ नहीं है मतलब। ठीक है, तो ये देखिए इस तरह से सब्ट्रैक्ट करेंगे इसको, ठीक है। यहाँ पर मैं बताता हूँ, आप देखिएगा, है ना। ये 450 है, अब डेसिमल दे देते हैं, इधर 450 रुपीज़ एग्जैक्ट है तो डेसिमल के बाद कुछ नहीं है, मतलब जीरो है। ये यहाँ पर 75 है, इधर 50 है, इसको हमको सब्ट्रैक्ट करना है तो जीरो में से जीरो सब्ट्रैक्ट करेंगे जीरो आएगा। अब यहाँ जीरो है, यहाँ फाइव है, तो जीरो में से फाइव सब्ट्रैक्ट होगा नहीं, तो ये इसे कैरी मांगेगा, ये खुद जीरो है तो ये इसे मांगेगा, फाइव इसको देगा तो ये यहाँ पर हो जाएगा फोर। अब ये इसको दिया तो ये टेन है, टेन से ये इसको दे दिया तो ये क्या हो जाएगा नाइन, और यहाँ पर हो जाएगा टेन। तो टेन में से फाइव माइनस होगा फाइव, डेसिमल है तो डेसिमल, नाइन में से फाइव हम लोग माइनस करेंगे क्या हो जाएगा फोर, ठीक है। अब यहाँ फोर है, यहाँ सेवन है, फोर में से सेवन माइनस होगा नहीं, यहाँ से ये एक हासिल लेगा तो ये हो जाएगा फोर्टीन और ये हो जाएगा थ्री, तो फोर्टीन में से सेवन जाएगा सेवन और ये थ्री, तो three hundred seventy four point five zero rupees इसका हमारा आंसर होगा। आंसर जो है वो क्या है, प्रिंसिपल होगा। चलिए सी नंबर पे बढ़ते हैं। सी नंबर क्या बोल रहा है हमको, तो सी नंबर में भी ए नंबर वाला एक सेम तरीके का क्वेश्चन है, जैसे कि यहाँ पर हमको प्रिंसिपल दिया हुआ है और अमाउंट भी दिया हुआ है। तो प्रिंसिपल और अमाउंट दिया हुआ है और हमको simple interest फाइंड करना है, ठीक है। तो प्रिंसिपल हमारा कितना दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, अमाउंट हमारा कितना दिया हुआ है थर्टी वन थाउजेंड, और निकालना है simple interest. तो simple interest निकालना है तो क्या करेंगे, अमाउंट में से इंटरेस्ट को या सॉरी प्रिंसिपल को माइनस करेंगे, ठीक है। तो अमाउंट कितना है thirty one thousand rupees, interest principal कितना है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, इसको माइनस करेंगे तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से थर्टी वन थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड माइनस होगा तो क्या आएगा सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ये हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। अब चलिए डी नंबर को देखते हैं। डी नंबर क्या है हमारा, ये वन यहाँ पर नहीं है दोस्तों, है ना, ये कुछ नहीं है। डी नंबर में हमको simple interest दिया हुआ है फाइव हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़, अमाउंट दिया हुआ है one thousand six hundred eighty rupees, और हम लोगों को जो है उसको फाइंड करना है यहाँ पर प्रिंसिपल, ठीक है। तो प्रिंसिपल कैसे फाइंड होगा, अगर simple interest और अमाउंट दिया हुआ है, प्रिंसिपल निकालना है तो हम लोग अमाउंट में से इंटरेस्ट को माइनस कर देंगे, अमाउंट में से इंटरेस्ट को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो अमाउंट कितना है, तो अमाउंट है one thousand six hundred eighty rupees, minus हो जाएगा रुपीज़ फाइव हंड्रेड फिफ्टीन। तो चलिए इसको माइनस करते हैं, ये जीरो ये पाँच, तो दस में से पाँच जाएगा पाँच, ये सात में से एक गया छः, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिक्स में से फाइव जाएगा वन और ये वन, मतलब ये one thousand one hundred sixty five rupees जो है इसका होगा हमारा प्रिंसिपल, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर ख़त्म हो गया दोस्तों। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा क्या कह रहा है, चलिए देखते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर जो थ्री है वो क्या बोलता है, calculate the amount for the following. मतलब कि जो यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं उसके लिए हमें अमाउंट फाइंड करना है। तो इस क्वेश्चन नंबर थ्री का जो ए है वो क्या है, rupees four thousand at nine percent per annum for three years. यहाँ पर हमको अमाउंट निकालना है। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना है दोस्तों हमको कि यहाँ पर हमको simple interest डायरेक्टली नहीं दिया हुआ है, जैसा कि क्वेश्चन नंबर वन में या क्वेश्चन नंबर टू में बताया जा रहा था। यहाँ पर हमको simple interest खुद से फाउंड करना होगा, उसके बाद अमाउंट निकलेगा। बिना simple interest निकाले अमाउंट फाइंड करना पॉसिबल नहीं है। तो simple interest फाउंड करने का क्या तरीका है, इसमें सबसे पहले हमको देखिए क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन में क्या चीज़ें दी गई है। ये है प्रिंसिपल, ये जो फोर थाउजेंड है वो क्या है, प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल को हम लोग पी से डिनोट कर दिए। अब यहाँ पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है आर जो है वो है नाइन परसेंट और जो टाइम बताया जा रहा है वो है थ्री ईयर। तो इसके हिसाब से हम लोग पहले simple interest निकालेंगे। तो simple interest का जो फॉर्मूला है वो क्या है, P into R into T, principal multiply rate of interest multiply time. Principal क्या है हमारा फोर थाउजेंड, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है हमारा नाइन परसेंट, टाइम क्या है हमारा थ्री ईयर। अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो फोर थाउजेंड नाइन परसेंट है, यहाँ से हम लोग परसेंट को हटाएंगे तो ये डिवाइडेड बाई हंड्रेड होगा और ये थ्री। अब देखिए ये फोर थाउजेंड का दो जीरो और हंड्रेड का दो जीरो ये कट जाएगा, तो यहाँ क्या बचा forty multiply nine multiply three. Forty को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी। अब थ्री हंड्रेड सिक्सटी को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो three zero, three six eighteen का एट वन, थ्री थ्री जा नाइन और वन टेन, ये आया वन थाउजेंड एट्टी रुपीज़। अब ये जो हमारा निकला ये है simple interest निकला। हमको इसमें फाउंड क्या करने बोला, कैलकुलेट द अमाउंट. तो अमाउंट कैसे निकलेगा, तो अमाउंट का क्या फॉर्मूला है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, मतलब कि simple interest. तो प्रिंसिपल क्या है हमारा फोर थाउजेंड और इंटरेस्ट क्या आया हमारा वन थाउजेंड एट्टी। तो फोर थाउजेंड और वन थाउजेंड एट्टी को जोड़ देंगे क्या आएगा फाइव थाउजेंड एट्टी। तो ये जो फाइव थाउजेंड एट्टी रुपीज़ आया ये आया हमारा आंसर, मतलब कि ये आया हमारा इंटरेस्ट, सॉरी अमाउंट, ठीक है। अब इसके क्वेश्चन नंबर बी की तरफ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बी देखा जाए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर जो बी है वो कह रहा है seven fifty at three whole one by two percent per annum for two years. तो इसको भी ठीक उसी तरीके से निकालेंगे हम लोग। सबसे पहले इसमें simple interest फाउंड करना है। तो चलिए इसके सॉल्यूशन को देखते हैं।
तो यहाँ पर जो प्रिंसिपल है वो क्या है, seven hundred fifty rupees. Rate of interest वो क्या है, three whole one by two percent. तो इसको पहले कन्वर्ट करते हैं, तो ये टू थ्री जा सिक्स और वन ये सेवन बाई टू परसेंट हो गया। और जो टाइम है वो हमारा क्या है, टू ईयर। अब इसका पहले simple interest निकालते हैं। simple interest क्या होगा, P into R into T. Principal, principal क्या दिया हुआ है तो seven hundred fifty. Rate of interest क्या है तो seven by two percent. Time क्या है टू। अब इसके नेक्स्ट स्टेप को seven fifty, seven by two को हम लोग क्या करेंगे, परसेंट हटाएंगे तो डिवाइडेड बाई वन हंड्रेड, तो यहाँ टू है तो टू के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, यहाँ टू। अब इसको सॉल्व करिए तो ये देखिए यहाँ सेवन फिफ्टी का एक जीरो और ये हंड्रेड का एक जीरो, इसको तो काट सकते हैं हम, और ये टू और ये टू, इसको भी हम आसानी से काट सकते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं, ये देखिए ये टेन है, ये फाइव के टेबल में टेन कटेगा दो बार में, और ये फाइव से टेन कट, फिर सेवेंटी फाइव कटेगा फिफ्टीन बार में, ठीक है। अब यहाँ कितना आया, फिफ्टीन सेवन जा, फिफ्टीन सेवन जा क्या हो जाएगा दोस्तों, वन हंड्रेड फाइव, और ऊपर में कुछ नहीं है, डिनोमिनेटर में टू बचा है। अब ये वन हंड्रेड फाइव को टू से करेंगे तो क्या आएगा हमारा, टू फाइव जा टेन, टू टू जा four point five, fifty two point five rupees जो है इसका हमारा simple interest आएगा। तो अब इसी तरह इसको अमाउंट निकाल लेते हैं हम लोग। अमाउंट क्या हो गया, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। प्रिंसिपल क्या हो गया हमारा, प्रिंसिपल है हमारे पास सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। इसको प्लस करते हैं हम लोग, कितना है हमारा इंटरेस्ट, तो फिफ्टी टू पॉइंट फाइव है, तो इसको जोड़ देते हैं तो point five two five five ten, ये rupees eight hundred two point five जो है वो हमारा आंसर, यानी कि वो हमारा अमाउंट निकल रहा है। तो ये हमारा आंसर है। अब इसके सी को देखते हैं, क्वेश्चन थ्री का सी। ये देखिए इसमें क्या बोल रहा है, rupees three thousand two hundred at seven whole one by two percent per annum for three whole one by two year. तो चलिए देख लेते हैं पहले क्या दी, क्या क्या दिया हुआ है। तो प्रिंसिपल है rupees three thousand two hundred, rate of interest है वो है हमारा seven whole one by two percent. इसको हम लोग कन्वर्ट कर दे रहते हैं तो ये हो जाएगा सेवन टू जा फिफ्टीन और one sixteen by two percent. Time जो है वो है हमारा three whole one by two year. इसको भी हम लोग कन्वर्ट करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स और वन ये सेवन बाई टू ईयर हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करते हैं।
तो चलिए simple interest निकालेंगे पहले। तो simple interest निकालने का फॉर्मूला वही चीज़ है, P into R into T. अब यहाँ पर जो प्रिंसिपल है वो है हमारा 3200, रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो है हमारा सिक्सटीन बाई टू परसेंट और ईयर है वो है हमारा सेवन बाई टू ईयर। अब देखिए इसको नेक्स्ट स्टेप को करते हैं। तो सबसे पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट में से परसेंटेज को हटाएंगे तो यहाँ पर 100 हो जाएगा डिनोमिनेटर में, और ये सेवन बाई टू है तो इसको इस तरह से लिखते हैं। अब देखिए ये 3200 का दो जीरो, हंड्रेड का दो जीरो, इसको काट देते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए ये 2 है और ये 16 है, टू एट ज़ा सिक्सटीन कट जाएगा। अब ये 2 है और ये 32 है तो सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू कट जाएगा। अब यहाँ पर कटने को कुछ बचा नहीं, तो 16 मल्टीप्लाई 8 मल्टीप्लाई 7 ये आया। अब इसको सॉल्व करते हैं तो 16 को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, एट सिक्स जा फोर्टी एट का एट हाथ में लगा चार, एट वन जा एट और फोर ट्वेल्व, ये आया 128। अब इसको 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स का सिक्स हाथ में लगा पाँच, सेवन टू जा फोर्टीन और फाइव नाइनटीन का नाइन हाथ में लगा वन, सेवन वन जा सेवन और ये वन एट। मतलब हमारा जो इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट आया, सॉरी simple interest आया, वो आया 896 रुपीज। अब इसमें अमाउंट निकाल लेते हैं हम लोग। तो अमाउंट क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो प्रिंसिपल हमारा क्या है 3200, इंटरेस्ट हमारा क्या आया 896, दोनों को ऐड करेंगे क्या होगा सिक्स नाइन एट और टू टेन का जीरो तीन four thousand nine hundred sixty, sorry four thousand ninety six rupees, four thousand ninety six rupees ये आंसर हो जाएगा। मतलब कि ये हमारा अमाउंट हो जाएगा। अब डी नंबर देखिए दोस्तों, डी नंबर क्या है, rupees nine hundred at five percent per annum for three whole one by two years, sorry five whole one by two years, three नहीं है फाइव है। तो चलिए यहाँ पर जो प्रिंसिपल है वो है हमारा nine hundred rupees, rate of interest है वो है हमारा 5% और जो टाइम है वो है हमारा five whole one by two years. Simple interest निकाल लेते हैं तो simple interest P into R into T, principal 900 multiply rate of interest 5% multiply time five whole one by two years, तो इसको हम लोग इलेवन बाई टू ईयर्स लिख सकते हैं। यहाँ देखिए इसको टू फाइव जा टेन और one eleven by two years. अब सॉल्व करते हैं तो 900, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट का परसेंटेज है divided by 100, eleven by two, one nine hundred और वन हंड्रेड, ये इसका दोनों जीरो को काट दिए हम लोग।
अब देखिए nine into five into eleven, nine five जा फोर्टी फाइव मल्टीप्लाई इलेवन, eleven five जा फिफ्टी फाइव का फाइव हाथ में one, sorry five, eleven four जा फोर्टी फोर और five forty nine, four hundred ninety five by ये नीचे का टू, ठीक है, यहाँ पे सब में डिवाइडेड बाई टू है। अब इसको सॉल्व करते हैं तो इसको काटते हैं तो डिवाइड करते हैं टू टू जा फोर, टू टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन पॉइंट फाइव, तो ये आएगा two hundred forty seven point five. तो two hundred forty seven point five जो हुआ वो इंटरेस्ट हुआ। इसका जो अमाउंट निकाल लेते हैं हम लोग, तो amount principal plus interest, amount निकाल लेते हैं। प्रिंसिपल हमारा क्या है nine hundred, rate of interest हमारा, सॉरी प्रिंसिपल इंटरेस्ट क्या है two hundred forty seven point five. अब nine hundred two hundred forty seven इधर तो पॉइंट फाइव हो गया, ये सेवन, ये फोर और नाइन और टू इलेवन, ये हमारा अमाउंट हो जाएगा। अमाउंट कितना हो जाएगा eleven hundred forty seven point five rupees, ये अमाउंट हो गया और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर भी हो गया है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चन। ये वर्ड प्रॉब्लम का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो ए है वो हमको क्या कह रहा है, अरुण टू के लोन ऑफ रुपीज़ सिक्स हंड्रेड, मतलब कि यहाँ पर जो प्रिंसिपल हो गया वो हो गया रुपीज़ सिक्स हंड्रेड, ठीक है। For one whole one by two years with interest at the rate of four percent per annum, मतलब कि यहाँ पर जो टाइम है वो है हमारा one whole one by two years. इसको टाइम को सॉल्व करते हैं तो टू वन जा टू और वन ये three, three by two years. उसके बाद यहाँ पर जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो है हमारा फोर परसेंट पर एनम, ठीक है। कह रहा है find the interest he pays after one whole one by two years and also calculate the amount he pays back after one whole one by two years. कहने का मतलब है कि इसमें हमको सबसे पहला तो simple interest फाइंड करना है और simple interest फाइंड करने के बाद हमको ये भी बताना है कि इसमें फिर अमाउंट कितना जो अरुण है वो पे किया, ठीक है। तो simple interest, simple interest बहुत सारा बहुत बार हम लोग निकाल चुके हैं simple interest. Simple interest का सिंपल सा फॉर्मूला लिख देना है। उसके बाद जो प्रिंसिपल है प्रिंसिपल मल्टीप्लाई कर देना है रेट ऑफ इंटरेस्ट से, फिर मल्टीप्लाई कर देना है टाइम से, फिर इसको सॉल्व करते हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट के परसेंटेज को हटाएंगे तो डिवाइडेड बाय वन हंड्रेड और ये अभी यहाँ का दो जीरो यहाँ का दो जीरो कट गया और ये टू थ्री जा सिक्स कट गया, ये क्या है थ्री फोर जा ट्वेल्व और ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, मतलब कि इसको जो इंटरेस्ट सॉरी simple interest है वो क्या है रुपीज़ थर्टी सिक्स। तो इसका जो फिर ये देखिए अब इसका जो फिर अमाउंट होगा वो क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। प्रिंसिपल हमारा है सिक्स हंड्रेड, इंटरेस्ट हमारा आया थर्टी सिक्स, दोनों को जोड़ देंगे सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स, ये हमारा आंसर है। मतलब कि after one whole one by two years, मतलब कि डेढ़ सालों के बाद, डेढ़ सालों के बाद जो अरुण है, अरुण को six hundred thirty six rupees pay करना होगा। अब वो जिस किसी से भी लोन लिया होगा सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का, तो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के लोन के एवज में उसको डेढ़ साल के बाद six hundred thirty six rupees paid करना होगा। ठीक है, अब आता है फोर का बी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए फोर का बी जो है वो क्या कह रहा है, Amit deposited rupees four thousand eight hundred, मतलब कि जो प्रिंसिपल है वो है हमारे पास four thousand eight hundred rupees in his account, मतलब अपने अकाउंट में ये चार हज़ार आठ सौ रुपया जमा करता है। The bank pays an interest at six percent per annum, मतलब जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो है हमारे पास सिक्स परसेंट। उसके बाद what amount will Amit get back after three years, मतलब कि जो टाइम है वो है हमारे पास थ्री ईयर्स। तो हमसे क्या पूछा, what amount, तो अमाउंट निकालना है। तो अमाउंट निकालने के लिए simple interest को पहले निकालते हैं। तो जो simple interest निकलेगा वो वही फॉर्मूला है, वही तरीका है। हमने पूरे चैप्टर में ही simple interest इतने बार निकाला है कि हमको अब simple interest निकालने में कोई समस्या उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। चलिए अब देखिए यहाँ हंड्रेड का दो जीरो और फोर्टी एट हंड्रेड का दो जीरो, इसको हम लोगों ने काट दिया। अब नीचे पीछे हमारे पास कुछ बच नहीं रहा है, तो forty eight multiply six multiply three. अब सिक्स एट जा फोर्टी एट का एट हाथ में लग गया हमारे पास चार, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और चार ट्वेंटी एट। अब इसको फिर से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से। अब देखिए थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का फोर हाथ में लगा दो, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और दो ट्वेंटी सिक्स का सिक्स हाथ में लगा दो, थ्री टू जा सिक्स और टू एट, तो ये आ गया एट हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज। तो हमारे पास जो हमारा इंटरेस्ट निकला वो निकला एट हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़। अब हमको क्या बोल रहा है, what amount will Amit get back, मतलब अमाउंट अमित को कितना मिलेगा तीन सालों के बाद। तो अमाउंट निकालने का हमारा वही तरीका है, प्रिंसिपल को जोड़ देना है इंटरेस्ट से। तो प्रिंसिपल को जोड़ दिया इंटरेस्ट से, तो फोर थाउजेंड एट हंड्रेड में एट हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ को जोड़ना है। तो जोड़ेंगे तो क्या आएगा, जीरो चार चार जीरो छः छः आठ आठ सोलह का छः चार और एक पाँच, rupees five hundred six hundred sixty four rupees, rupees five thousand six hundred sixty four rupees दोस्तों। ठीक है, अब इसके क्वेश्चन नंबर सी की तरफ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जो सी है वो क्या कह रहा है, a man borrowed rupees seven hundred from his friend, promised to return back the amount after six month at an interest of eight percent per annum. चलिए प्रिंसिपल बोरोड, तो जो बोरोड है वो क्या है, सेवन हंड्रेड रुपीज़ है। रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो क्या है हमारे पास, एट परसेंट पर एनम है, ठीक है। और जो टाइम है वो बोल रहा है सिक्स मंथ, सिक्स मंथ है, तो इसको क्या करेंगे हम लोग, six by twelve, six one जा सिक्स, सिक्स टू जा टू, मतलब कि one by two year. Time हमारे पास क्या हो जाएगा, वन बाई टू ईयर। जो टाइम मंथ में दिया हुआ रहता है दोस्तों उसको ईयर में कन्वर्ट करते हैं हम लोग। तो ईयर में कन्वर्ट करने के लिए उस जितना भी मंथ दिया हुआ है उसको ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, क्योंकि वन ईयर में ट्वेल्व मंथ होते हैं टोटल। चलिए अब इसका simple interest निकालते हैं हम लोग। तो प्रिंसिपल, रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम, ये तीनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। प्रिंसिपल है seven hundred, rate of interest है एट परसेंट, टाइम है हमारे पास one by two. Seven hundred, eight percent में से परसेंट हटाइए one hundred, one by two, seven hundred का दो जीरो, एट वन हंड्रेड का दो जीरो काट देते हैं, और ये टू फोर जा एट काट देते हैं, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। कितना इंटरेस्ट हो गया दोस्तों, ट्वेंटी एट रुपीज़। ओहो मिस्टेक। चलिए ये देखिए कितना में हो गया इंटरेस्ट, ट्वेंटी एट रुपीज़, ठीक है। अब आइए इसमें अमाउंट निकालते हैं। तो इसका अमाउंट क्या हो जाएगा, अमाउंट को बोले तो प्रिंसिपल को जोड़ देना है, किससे जोड़ देना है, इंटरेस्ट से। तो प्रिंसिपल है हमारे पास सेवन हंड्रेड, इंटरेस्ट आया हमारा ट्वेंटी एट, दोनों को जोड़ देंगे हो जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट। ये हो गया हमारा आंसर। सिंपल सा है क्वेश्चन। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर का डी देखते हैं। ये हमारा Worksheet 3 का क्वेश्चन लास्ट भी है, लास्ट क्वेश्चन है। तो चलिए क्या बोलता है, Surendra deposit two thousand five hundred in a bank at twelve percent interest per annum. Principal की जो बात की गई है वो है हमारे पास two thousand five hundred, two thousand five hundred. Rate of interest जो है वो है हमारे पास ट्वेल्व परसेंट, और यहाँ पर जो टाइम की बात की गई है वो है two whole one by two years. अब कह रहा है out of this amount he buys an almirah for rupees three thousand, how much money is left with him. चलिए ये क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा हटके थोड़ा सा थोड़ा सा एकदम डिफरेंट है, ठीक है। अब ये बोलता है कि ये इतना अमाउंट जो है सुरेंद्र वो डिपॉजिट किया था, कितना, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड बैंक में। उसने बारह परसेंट इंटरेस्ट उसको मिला और वो उसको two whole one by two मतलब कि लगभग टू पॉइंट फाइव ईयर्स, ढाई साल को, सालों के बाद उसको निकालता है वहाँ से। तो जब वो ढाई सालों के बाद निकालेगा तो सबसे पहले तो हमको ये जानना होगा कि उसका जो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड था वो इंटरेस्ट के मिलने के बाद बढ़ करके कितना हुआ, मतलब इसका पहले अमाउंट फाइंड करते हैं हम लोग। उसके बाद इसमें कह रहा है कि जितना पैसा उसने निकाला उसमें से तीन हज़ार रुपये का एक अलमीरा खरीद लिया। अब तीन हज़ार रुपये का जो एक अलमीरा खरीदा उसके बाद उसके पास कितना पैसा बच रहा है, तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो पहले तो अमाउंट फाइंड करते हैं, तो अमाउंट फाइंड करने के लिए simple interest निकालना ज़रूरी है।
तो पहले simple interest निकाल लिया जाए। simple interest हमारा तो प्रिंसिपल है two thousand five hundred, rate of interest हमारे पास है ट्वेल्व परसेंट और टाइम है हमारे पास two whole one by two year. हम्म चलिए ट्वेल्व परसेंट परसेंट हटाइए, हंड्रेड, टू टू जा फोर और वन, ये ये हो गया फाइव बाई टू। अब इसको यहाँ का दो जीरो यहाँ का दो जीरो हटा देते हैं, टू और ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व कट गया। अब हमारे डिनोमिनेटर में कुछ बचा नहीं, न्यूमरेटर में twenty five multiply six multiply five, तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई थर्टी, ये सिक्स फाइव जा थर्टी किए। अब ये ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव और एक zero seven hundred fifty, interest जो है वो है सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज। तो अमाउंट जो है वो क्या होगा, तो अमाउंट जो है वो क्या हुआ, तो प्रिंसिपल को जोड़ दीजिए इंटरेस्ट से, अमाउंट हमको मिल जाएगा। प्रिंसिपल को तो चलिए जोड़ देते हैं प्रिंसिपल को इंटरेस्ट से। प्रिंसिपल है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इंटरेस्ट आया सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज। तो हमारा जो आंसर आएगा मतलब अमाउंट आएगा वो क्या आएगा, zero five seven five twelve का टू और टू और वन थ्री, rupees three thousand two hundred fifty. और ये देखिए rupees three thousand two hundred fifty, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में एक और चीज़ क्या कही गई है कि इसने एक अलमीरा खरीदा सुरेंद्र ने। तो चलिए now Surendra bought an almirah for rupees three thousand, तो मनी लेफ्ट विथ हिम, तो उसके बाद उसके पास कितना पैसा बचा, मनी लेफ्ट विथ हिम। तो टोटल इसके पास अमाउंट था थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी, इसने खरीद लिया थ्री हज़ार तीन थाउजेंड का थ्री थाउजेंड का अलमीरा। तो इसके पास कितना पैसा बचा, तो इसके पास बचा टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज। तो ये हुआ हमारा इसका फाइनल आंसर, ठीक है दोस्तों। चलिए थैंक यू। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में। नेक्स्ट वर्कशीट इसका कुछ है नहीं, इसके बाद मतलब कि हम लोग मिलेंगे ब्रेन टीजर में। simple interest का जब हम लोग ब्रेन टीजर बनाएंगे।